बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम dear students. Today we learn how to write a final lesson plan. So यहाँ मैं आपको एक पैटर्न दिखा रही हूँ कि फाइनल लेसन प्लान्स बेहतरीन अंदाज में किस तरह से बना सकते हैं। तो आप लोगों ने अपनी जो हेडिंग्स हैं वो अपने सुपरवाइज़र के अकॉर्डिंग, जो भी सुपरवाइज़र ने आपको सजेस्ट की हैं, जैसे यहाँ पर अब ऊपर हमारे पास क्लास लिखी हुई सब्जेक्ट है, टॉपिक है, यहाँ पे हम कुछ हेडिंग्स और ऐड करते हैं like number of students and duration of class, वो दो हेडिंग्स मज़ीद आ जाती हैं इसमें। तो फिर इस तरह से ये कुछ कंप्लीट हो जाता है, ठीक है ना, और टोटल सिक्स पॉइंट्स बन जाते हैं। देन हम लिखते हैं जी specific objectives and general objectives and specific objectives, वो भी आप लिख सकते हैं। तो स्टूडेंट्स लर्निंग आउटकम्स भी आप लिख सकते हैं, इस तरह से भी किया जा सकता है। तो आप उसमें क्वेश्चन भी लिखें जो भी अपने टॉपिक से रेलेवेंट है। देन आप लिखें प्रीवियस नॉलेज। अब ये कहा जाता है, हम ये लिख देते हैं कि सिर्फ क्वेश्चंस लिख देते हैं प्रीवियस नॉलेज में, और उससे क्या होता है कि सिंपल सिंपल हमारा बहुत सिंपल सा LESSON PLAN लग रहा होता है। तो हम इसमें कोई पिक्चर्स वगैरह ऐड करके उसकी डिफ्रेंसिएशन या उसकी एनलिस्ट या उसको लेबलिंग, कुछ भी तरह से किसी भी चीज़ के हवाले से हम उसको, अगर हमें उससे रेलेवेंट पिक्चर्स मिलती हैं। प्रीवियस नॉलेज का मतलब ये होता है कि हम किसी भी एक्टिविटी के थ्रू बच्चों के नॉलेज को जज किया जाए, ठीक है। तो ये भी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आपकी मेथडोलॉजी है कि आपका टीचिंग मेथड आपने कौन सा यूज़ करना है, वो आप बता देंगे आप कौन सा मेथड यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद इंस्ट्रक्शनल मटेरियल है, वो भी यूज़ करना बताना ज़रूरी है, लेकिन वो यहाँ पर मिसिंग है इस पॉइंट में। हम यहाँ पे इंस्ट्रक्शनल मटेरियल डाल देंगे और पॉइंट इसमें मतलब कि एक और ऐड कर देंगे इंस्ट्रक्शनल मटेरियल का। देन इंट्रोडक्शन है। इंस्ट्रक्शनल मटेरियल क्या क्या होता है कि जी आप पिक्चर्स यूज़ कर रहे हैं, आप चार्ट यूज़ कर रहे हैं, आप मॉडल यूज़ कर रहे हैं, वो सब कुछ। उसके बाद आप लिखेंगे announcing the topic, topic announcement है। उसके बाद इंट्रोडक्शन आ जाता है। हम इंट्रोडक्शन को टॉपिक अनाउंसमेंट भी कहते हैं, वो भी इसमें ही आ जाता है। तो ये इसके साथ इंट्रोडक्शन हम कर रहे हैं। उसके बाद आपने प्रेजेंटेशन स्टार्ट करनी है। प्रेजेंटेशन में आप बहुत डिटेल में हर चीज़ को बता रहे होते हैं, पढ़ा रहे होते हैं, और ये साथ साथ पिक्चर्स इसमें ऐड की गई हैं। जो भी प्रेजेंटेशन के टॉपिक्स हैं उसमें उससे रेलेवेंट पिक्चर्स लाजमी ऐड करें, एक्टिविटीज़ ऐड करें। एक्टिविटीज़ के बाद आपने उसकी असेसमेंट करनी है। असेसमेंट में आप क्वेश्चंस लिख सकते हैं, वर्कशीट बना सकते हैं, और किसी भी तरह से जैसे ब्लैंक्स दे सकते हैं, पिक्चर्स की लेबलिंग दे सकते हैं, कोई भी चीज़ वो आप किसी भी तरह से असेस कर सकते हैं। देन कंक्लूड करेंगे और होमवर्क असाइन कर देंगे। ये था लेसन नंबर वन। इसी तरह आपने उसके बाद ही नेक्स्ट पेज पे लेसन नंबर टू स्टार्ट करना है। उसमें आप देखेंगे जी लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स, आपने वही हेडिंग्स, प्रीवियस नॉलेज है, मेथडोलॉजी है, और मेथडोलॉजी के बाद आपने Instructional material A V aids के बारे में लिखना है। टॉपिक अनाउंसमेंट का एक पॉइंट डालेंगे आप इसमें। इंट्रोडक्शन उसके बाद शुरू हो जाएगा आपके टॉपिक का। ये देखें जी, इंट्रोडक्शन के हवाले से पिक्चर्स हैं, उसके बाद प्रेजेंटेशन के हवाले से साथ साथ पिक्चर्स हैं। फूड वेब उसका पॉइंट है तो उसके हिसाब से पिक्चर्स डाली हुई हैं। एक्टिविटी वन, एक्टिविटी टू, ये फाइनल लेसन्स हैं जो कि बहुत अच्छे तरीके से आप लोगों ने डिज़ाइन करने होते हैं। असेसमेंट, आपके असेसमेंट में आप लिखें what is food web, food web है, इकोसिस्टम है, तो आप क्वेश्चन भी कर सकते हैं, कोई वर्कशीट भी दे सकते हैं, पिक्चर के थ्रू भी पूछा जा सकता है। Conclusion and homework. This is a pattern to make lesson plans, final lesson plans for course code 8608। Thank you so much.